अलेकुम नमस्ते आज का ये प्रेस कॉंफरेंस मैं इसलिए बुलाया हूँ कि मैं देख रहा हूँ पिछले दिनों के कैमपेन में किस तरह M.I.M. और B.J.P. इस एलेक्शन को पोलराइस करने की कोशिश कर रही है मैं आज एक सवाल उठाना चाहता हूँ जिसमें मेरा सवाल सीधा आसदोदी नवेसी जो हैदराबाद के सिटिंग M.P. है उनसे है कि आपकी गवर्नमेंट आप चार्मिनार हैदराबाद पार्लिमेंट में 1984 से आप यहां के प्राइमिनिस्टर आपके यहां के M.P. है आप 1984 से आप हैदराबाद के किंग राजा बने वे हैं 1984 से आप मेरे को ये बताईए कि 1984 से अब तक का आज 2024 तक आप पार्लिमेंट में हैदराबाद के लिए आवाज उठा के हैदराबाद के लिए क्या-क्या डेवलोप्मेंट लेकिया है यही सिमिलर सवाल मेरा बीजेपी से है कि दस साल में, आप दस साल से सेंट्रल में हुकूमत में है, आपका प्राइम मिनिस्टर है, बीजेपी दस साल में ओल्ड सिटी हैदराबाद पार्लिमेंट के लिए क्या क्या करें, क्या ऐसे डेवलेप्मेंट्स लेकिया है, और आज उनकी कैंडिडेट माधवी लता, जो हैदर पार्लिमेंट से बीजेपी की कैंडिडेट है, ये आज एक छोकर का रोल प्ले कर रही है, हर जगा पिर रही है, मुस्लिम एरियास में, हिंदू एरियास में, हिंदू एरियास में जाके, मुसल्मानों के खिलाफ भढ़का रही है, बोल रही है कि मुसल्मानों को निकाल के के इंटर्वियू में मादवी लतागाब ये बोलना था कि उनको उस दिन सुकून मिलेगा जिस दिन वो सारे मुसल्मानों को इंडिया से बाहर निकाल भेगेंगी उसके बाद ये हनुमान जहिंती के दिन एक तीर का निशाना बनाती है मस्जिद की तरफ मस्जिद के तरफ एक दिन का निशारा बतात बनाती है हजारों मुसल्मानों के लाखों मुसल्मानों के सेंटिमेंट्स को ये नों तकलीव दिये मूदी जी के हिसाब से जो हमारे इंडिया के प्राइम मिनिस्टर है उनकी ऐसी सोच है कि हैदराबाद हैदरबाद शहर में स्पेशली ओल्ड सिटी में सिर्फ ISI के एजेंट्स रहते हैं और सारे एंटी नैशनल लोग है इनके हिसाब से तो पूरे का पूरा ओल्ड सिटी एंटी नैशनल है इनके हिसाब से यह है कि यहाँ के लोग ओल्ड सिटी के जो है यह मुसल्मान है और इनको तो हैदराबाद से निकाल पेखना है एंटी नैशनल है तो मैं मादवी लता से यह पूछना चाहूंगा आप मुसलिन एरियाज में कैम्पेण किये आपको कितने एंटी नैशनल आएसाई एजेंट्स मिले जब मुसल्मान आएंटी नैशनल इसाई एजेंट है इनको देश से निकाल पेखना है तो किस हक से आप आ रहे हैं क्यों आप वोट मांग रहे हैं आप कुछ नहीं कर रहे हैं इस वकात आप एक जोकल का रोल प्ले कर दी पीजे पी जिसका ये सोचना है कि मुसल्मान हिंदुस्तान के लिए हानी कारक है जो C एनार्सी बेगे आके मुसल्मान को खतम करना चाह रही है, हैदराबाद हैदराबाद शहर एक मुसल्मानों का शहर है यहाँ पे मुसल्मान बसेवे है तो जब इनके हिसाब से यह है कि मुसल्मान सारे गुस्पेडिये हैं, तो पिर आप मुसल्मान के बिच्पे फूट जालके जगड़ा करना चाह रहे हैं तो मेरी लोगों से गुजारिश है कि ये जो फिर्खा परस्त पार्टीज है मादवी लता, अक्बर उद्दीन अवेसी हस्द उद्दीन अवेसी आज जिस तरह आज एलेक्शन को पॉलराइस कर रहे है एक तरफ MIM, एक तरफ BJP MIM की सोच तो Old City को लेगे हमेशा गलत रही MIM तो हमेशा Old City को सिर्फ आज एलेक्शन चलो हैदराबाद का छोड़ दीजे हैदराबाद में यहाँ पर फीन पार्टी है MIM, BJP, Congress जिसके बीच में ट्राइंगल एलेक्शन चल रहा हिंदुस्तान में किसके बीच में एलेक्शन चल रहा हिंदुस्तान में तो दोई पार्टी के बीच में एलेक्शन चल रहा एक है Congress, एक है BJP जब दोई पार्टी के बीच में एलेक्शन चल रहा जब दोनों opposite पार्टी है किस तरह फीटी नहीं हो सकती बताया सुब पब्लिक के नजरों में धूल जोग रहे सिमपती के रहे हैं यह सुब धूल जोगना है हम बी टीम नहीं है यह जो इल्जामात है बी टीम कॉंग्रेस के उपर यह बिल्कुल बेसलेस और घलत है हम तो बीजेबी के अगेंस्ट में वोट बांगने वाले जो लोग है जो फिरखा परस पार्ट्टिया है इनके अगेंस मेंister के हमेशन से लड़ए ही नहीं हुए इनसे कॉंग्रेस की दोस्ती कभी नहीं हो सकती कॉंग्रेस अगर एकुदतार में आती है इदरबाद में तो यहाँ पे सबसे पहला बड़ा जो मुद्धा है आप हमारे पास Old City में कई बच्चे हैं जो बेरोजगार बैठे वे पढ़के लिखने के बाद सबसे पहले यह बच्चों को रोजगार पे लगाना है Old City में ऐसे developments लाना है जो Old City के अंदर खुद रोजगार पैदा हो सबसे पहले हमारा मुद्धा वो ही है कि हम Old City के अंदर development लाएंगे यहाँ के roads, roads की हालत देखिए आप क्या है आप चलते हैं कम गड़े जादा है यहाँ के road infrastructure को सही करना है यहाँ का सुवेज सिस्टम को सही करने का है यहाँ पे अच्छे schools नहीं है colleges नहीं है यहाँ पे higher education की कोई facility नहीं है हमको अच्छे school, अच्छे colleges लाना है आज यहाँ पूरे हैदराबाद Parliament में एक ऐसा multi-speciality government hospital नहीं है जिसके अदर आप जाके आराम से इलाच करा सके हमको यह लाना है तो यही आज AIM हमसे मेरा सवाल था यहाँ के असलूरी नवेशी से यही सवाल था कि 1984 से आप इक्तिदार पे है क्या आप यह आज तका यह facilities हैदराबाद में हैदराबाद Parliament के जब आप MP रहे तो यह facilities आप क्यों नहीं लेकिया आए आप बताईए कि आप क्या facilities लेकिया आए यही आज का मेरा सवाल था BJP तो Old City को हमेशा एक खुस्पेटिये के नजर से देखी आज Old City के slums में इतने इतने जितने problems है क्यों आज मोदी जी को यह ने नजर आया कि यहाँ पे भी लोग है एदराबाद में खाली हिंदू और खाली मुसल्मान नहीं रहते यहाँ पे हिंदू भाई भी रहते हैं तो BJP जब Old City को बोलती है तो सारे हमारे हिंदू भाई भी उस पे शामिल है तो BJP की सोच हिंदू और मुसल्मान BJP के जो सोच है यह दोनों पे लागव हो रही है तो लहाजा मेरी साराओं से अपील है सबसे की आप लोग अपनी तरह अपने अखल को इस्तिमाल करके सोचिए यह communal politics से बाहर आएए गुलावी से बाहर आएए जो लोग आपके से मजब के नाम पे वोट मांग रहे आप उनसे के बारे में सोचिए आपका वोट आपके आने वाले मुस्ताखमिल को डिसाइड करेगा हिंदूस्तान का future आपका वोट डिसाइड करने वाला है तो 13 में के दिन जो पोलिंग है आप उसके दिन पाहर निकलिए ने वोट का इस्तिमाल कीजिए और इस बार वोट को सोच समझ के इस्तिमाल करिए कांग्रेस एक सेक्योलर पार्टी है कांग्रेस हिंदू, मुस्लिम, सिक, इसाई ये सब की पार्टी है कांग्रेस हम सब को एक साथ लेके चलने वाली पार्टी है तो आप लोगों से गुजारिश है कि इस बार मजब के नाम पे वोट देने वालों से खता तालुख करिए, इनसे दूरी करिए और कांग्रेस आप से डेवलब्मेंट के नाम पे वोट बांग रही है कांग्रेस चाहती है कि ओल्ड सिटी भी आज दूसरे शहरों की तरह हैदराबाद, ग्रेटर हैदराबाद की तरह, बैंगलोर की तरह, दिल्ली की तरह, बंबे की तरह डेवलब हो, आगे बड़े यहाँ पे भी रोजगार आए सबसे पहले कांग्रेस का यह चाहना है, कि जो बच्चे बड़े लिखे यहाँ पे बैठे हैं, वो लोगों को नौकरी मिले, हमारा यूद से अपील है, कि आप लोग आगे बढ़िये, कांग्रेस की साथ का साथ दीजिए, इंशालला हम आपकी बहतेरी के लिए, जो कांग् सबसे आखे बढ़िये, हमारे लिए तो दूर है कांग्रों से बढ़िये, जा के मुसल्मानों से उट बान भी, आज मतों में बीजेपी के सवाल लादा इपोर्णेट है